भारतीय जनता युवा मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष और भाजपा राजस्थान के प्रभारी नेहा जोशी से कारगिल विजय दिवस के मौके पर जनता दरबार में खास बातचीत हुई। कारगिल विजय दिवस के 25 साल पूरे होने पर उन्होंने शहीदों को श्रद्धांजलि देते हुए कहा कि आज पूरे देश में कारगिल युद्ध के शहीदों को याद किया जा रहा है। राजधानी जयपुर में भी इस अवसर पर विजय जुलूस निकाला जाएगा। नेहा जोशी ने कहा कि कारगिल युद्ध में हमारे जवानों ने अदम्य साहस और वीरता का परिचय दिया था और उनकी शहादत को पूरा देश हमेशा याद रखेगा। इस मौके पर सभी नागरिकों से अनुरोध किया है कि वे शहीदों को श्रद्धांजलि अर्पित करें और उनकी वीरता को सलाम करें। अग्निवीर योजना के बारे में जब उनसे सवाल किया गया तो नेहा जोशी ने विपक्ष पर तीखा हमला बोला।
भारतीय जनता युवा मोर्चा की राष्ट्रीय उपाध्यक्ष और राजस्थान प्रभारी नेहा जोशी जी हमारे साथ मौजूद हैं। नेहा जी, कारगिल विजय दिवस के अवसर पर आप राजस्थान की राजधानी जयपुर पधारे हैं, क्या कुछ पूरा प्रोग्राम?
देखिए, मैं देवभूमि उत्तराखंड से आती हूँ और शौर्य भूमि राजस्थान का प्रभार मेरे पास है। तो जो मंजर उस समय कारगिल के समय हमने उत्तराखंड में देखा था कि हर दूसरा तीसरा जो बलिदानी होता था वह उत्तराखंड से होता था और हम उनकी जो पार्थिव देह है उनको वहाँ रिसीव करते थे, सैन्य सम्मान के साथ उनकी विदाई होती थी। तो मुझे पूरा यकीन है कि राजस्थान ने भी कुछ ऐसा ही मंजर देखा, वो हम भूल नहीं सकते। और ज़रूरी है कि जब ऐसा बलिदान होता है देश के लिए, हमारे फौजी, हमारे साथी जब सर्वोच्च बलिदान देते हैं तो उस बलिदान को याद करना और उस परंपरा को आगे कैसे बढ़ाया जाए इसके बारे में भी बात करना। तो भारतीय जनता युवा मोर्चा ने हमेशा से इसको मनाया है विजय दिवस को बहुत वृहद स्तर पर। और इस बार क्योंकि 25 साल हो गए हैं कारगिल के युद्ध को, तो एक बड़ा अभियान युवा मोर्चा ने लिया कि लगातार दो दिन तक पूरे देश में रैलियां की जाएंगी, आम जो युवा है उनको इस अभियान से जोड़ा जाएगा, कारगिल के वीरों की गाथाएं उन तक पहुंचाई जाएंगी, किस विषम परिस्थिति में उन्होंने उस समय ये युद्ध लड़ा इसके बारे में चर्चा होगी, शहीदों को श्रद्धांजलि देंगे। तो लगातार दो दिन तक 25 और 26 तारीख को मशाल जुलूस, बड़ी-बड़ी सभाएं, गोष्ठियां युवा मोर्चा पूरे देश में कर रहा है और राजस्थान में भी सभी ज़िलों में ऐसे कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं।
नेहा जी, उत्तराखंड से देवभूमि से आप आते हैं और केंद्र सरकार ने एक योजना शुरू करी थी, अग्निवीर योजना, और जाहिर सी बात है जितने ज़्यादा संख्या में राजस्थान से बल्कि उत्तराखंड से भी कई लोग सेना में शामिल होते हैं, अग्निवीर में भी कई लोगों ने रजिस्ट्रेशन करवाया होगा, लेकिन जिस दिन से ये योजना शुरू हुई है उसी दिन से विपक्ष इस योजना को लेकर सरकार को लगातार घेर रहा है।
देखिए, अग्निवीर योजना को लेकर विपक्ष ने बहुत भ्रामक प्रचार किया और हम युवा मोर्चा के कार्यकर्ता, पार्टी के लोग, सरकार के लोग लगातार कोशिश कर रहे हैं कि युवाओं के बीच में जो ये भ्रांतियां फैलाई जा रही हैं, जो भ्रम फैलाया जा रहा है और एक नैरेटिव बनाया जा रहा है कि इसका असर चुनाव पर हुआ।
17.5% देश की जो सेना में लोग जाते हैं वो उत्तराखंड से होते हैं। तो और एक छोटा सा स्टेट है, तो आप पता सक, जान सकते हैं कि कितना बड़ा प्रभाव उत्तराखंड पे। उत्तराखंड में चार में से पाँच में से पाँच लोकसभा सीट भारतीय जनता पार्टी ने जीती। तो एक नैरेटिव बनाने की कोशिश की है, लेकिन जब आप युवाओं के बीच में जाते हैं, और हम युवाओं के बीच में ही काम करते हैं, तो आज भी जो युवा है वो सेना की नौकरी को केवल नौकरी की तरह नहीं देखता, वो देश की सेवा की तरह देखता है। और कितना भी विपक्ष कोशिश कर ले, आज भी जब सेना की भर्तियां होने रही हैं, अग्निवीर के कैंप लग रहे हैं, तो बड़ी संख्या में युवा पूरे देश में उन कैंपों में आ रहे हैं और सेना में जाने की इच्छा जता रहे हैं। और इसका मैं श्रेय एक तरीके से हमारे संगठन को और जिस तरीके से सरकार ने एक बड़ा अवेयरनेस कैंपेन भी लॉन्च किया ताकि जो गलतफहमियां फैलाई जा रही हैं उसको दूर कर सके। इससे बड़ी बात यह है कि सरकार ओपन है सजेशंस के लिए। सरकार ने हमेशा सजेशन मांगे हैं। आज भी आप देखेंगे कि हमारे जो सीडीएस हैं, हमारे जो तीनों हेड्स हैं डिफेंस फोर्सेस के, वो लगातार हमारे पूर्व सैनिकों के साथ, जनरल्स, कर्नल से लेके हमारे जो सेन, सेना के सिपाही रहे उनके साथ बैठकर कोशिश कर रहे हैं जानने की कि अगर कहीं असंतुष्टि है या कहीं सुधार की संभावना है तो वो कहाँ हो सकती है। एक डायलॉग लगातार बना हुआ है। तो मैं आपके चैनल के माध्यम से युवाओं को, सभी युवाओं से आग्रह करूंगी कि ये जो भ्रामक प्रचार में है इसमें ना आए। आज भी आर्मी हमारा एक बहुत रिस्पेक्टेड इंस्टीट्यूशन है और एक ऐसा इंस्टीट्यूशन है जिसको केवल सैलरी से नहीं आंका जा सकता, उसकी एक अपनी एक परंपराएं हैं। और हर व्यक्ति जो आर्मी, चाहे वो दो साल के लिए रहे चाहे बीस साल के लिए रहे, हर सैनिक का उतना ही सम्मान है।
बजट की अगर हम बात कर लें, केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला जी ने बजट पेश किया और विपक्ष उस बजट को भी घेर रहा है कि इस बजट में युवाओं के साथ धोखा किया गया है।
देखिए, विपक्ष अगर बजट को नहीं घेरेगा तो वो तो अपना काम ही नहीं कर रहा होगा। ये तो स्वाभाविक है कि विपक्ष बजट में कमियां निकालना चाहेगा, लेकिन ओवरऑल अगर आप देखें तो इस बजट में मध्यम वर्गीय सर्विस क्लास लोगों के लिए, युवाओं के लिए, महिलाओं के लिए, हर किसी के लिए कुछ था। बहुत ही बैलेंस्ड, बहुत ही जिसे कहते हैं एक ऐसा बजट था जो खासकर युवाओं के लिए, आप एक करोड़ अप्रेंटिसशिप अपॉर्चुनिटीज़, विपक्ष कहता था कि आपके स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम से प्लेसमेंट नहीं हो रहे हैं। आप देखिए कि जब ये अप्रेंटिसशिप प्रोग्राम शुरू होगा तो जो स्किल मार्केट को चाहिए होंगी उन्हीं स्किल्स की ट्रेनिंग होगी, स्किल गैप क्लोज होगा। तो एक विजनरी बजट है। विपक्ष के नेताओं में इतनी विवेक और बुद्धि होती तो शायद आज सरकार बना चुके होते। तो उनका आ, उनका हमें घेरना, आ, उन्हें मुबारक। आ, आशा करती हूँ कि अगले पाँच साल ही नहीं, अगले कई सालों तक वो इसी तरह हमें घेरता रहे।
एक आखिरी सवाल ये है, उत्तराखंड से आप आते हैं, देवभूमि से आप आते हैं, उत्तराखंड को बजट में क्या मिला?
देखिए, उत्तराखंड को बजट में जिस तरीके से सारे स्टेट्स को मिला है, आ, आ, अच्छी उसमें ग्रांट मिली है। खासकर आपदा प्रबंधन को लेकर आपने देखा होगा कि हमारा एक ऐसा प्रदेश है कि मानसून तो हमारे लिए आ, आ, मतलब एक चिंता का विषय रहते ही हैं, लेकिन और मौसम में भी गर्मी ज़्यादा पड़ गई तो हमारी सेब की फसल प्रभावित हो जाती है, बर्फ़ नहीं पड़ी तो भी दिक्कत हो जाती है। तो आपदा प्रबंधन को लेकर जो स्पेशल प्रोविजंस बजट में की है वो खासकर हमारे स्टेट के लिए बहुत लाभदायक है।
ये थे हमारे साथ नेहा जोशी जी। इनका साफ तौर पर कहना है कि कारगिल विजय दिवस के बारे में इनसे बात की गई। इनका कहना है कि सेना भारत का एक अभिन्न हिस्सा है और सेना के इस दिवस को मनाने का जो कार्य जो भारतीय जनता युवा मोर्चा लगातार कर रहा है वो वाकई में अकल्पनीय है और सेना के इस शौर्य को मनाने के लिए इसीलिए दो दिन निश्चित किए गए हैं। पूरे देश में जुलूस निकाले जाएंगे, शहीदों को याद किया जाएगा और छात्रों को लेकर, युवाओं को लेकर बजट में जो चीज़ें दी गई हैं जिसका विपक्ष लगातार विरोध कर रहा है, नेहा जी का साफ तौर पर कहना है कि विपक्ष का काम है सत्ता पक्ष को घेरना, उनकी बुराई करना, लेकिन अगर बजट को ध्यान से देखेंगे तो उसमें युवाओं के लिए काफ़ी कुछ चीज़ें दी गई हैं। इंटर्नशिप की बात युवाओं के लिए की गई है और तमाम ऐसी बातें हैं जो भारत के युवा के लिए, भारत के छात्र के लिए, भारत की महिलाओं के लिए इस बजट में विशेष तौर पर दी गई हैं। सहयोगी कैमरामैन अजय के साथ उमंग माथुर, जनता दरबार।